Hello students, welcome to the channel. So student, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12 part number B accountancy में। आज हम शुरू करेंगे accounting for share capital और issue of shares. ओके, ये जो हमारी सेकंड बुक है इसमें टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स है 3। अगर मैं इस बुक की बात करूं तो इसका वेटेज है 20 मार्क्स का। ओके, इसका वेटेज कितना है? इसका वेटेज एग्जाम में स्टूडेंट कितने मार्क्स का है? 20 मार्क्स का। और याद रखें ये चैप्टर हमारा 10 से 11 नंबर का है। ओके, काफी लेंदी चैप्टर है। बाकी दो चैप्टर हैं वो 8 या 9 नंबर के आते हैं, ठीक है। ये 10, 11, 12 नंबर का भी आ जाता है, 13 नंबर का भी आ जाता है कभी कभी, ठीक है। तो यहाँ से 3 क्वेश्चन आते हैं, एक 8 नंबर का आएगा, एक 3 नंबर का आएगा और एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आएगा आपको। तो issue of shares बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत अच्छा चैप्टर है। ओके, यहाँ पर हम प्रैक्टिकली सारी कुछ चीजें सीखेंगे। ओके, तो issue of shares, तो issue of shares क्या है चैप्टर के बारे में देखते हैं, क्या क्या इसमें हमें पढ़ना है। देखिएगा, इन क्लास 11th और +1 we have studied about sole proprietorship and partnership. Class 11th में बिजनेस स्टडीज में आप हालांकि सोल प्रोप्राइटरशिप पढ़ चुके थे, पार्टनरशिप पढ़ चुके थे और company के बारे में भी आपने पढ़ा था क्लास 11 बिजनेस स्टडीज। लेकिन अगर मैं Accountancy की बात करूं तो क्लास 11 में आपने पढ़ा था क्या? सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपने बनाई थी, ट्रेडिंग अकाउंट, पीएनएल अकाउंट और balance sheet. और हम बात करें Class 12 की, Class 12 में आपने पहला जो पार्ट है वो पढ़ा था क्या? पार्टनरशिप अकाउंटिंग। उसका जो पार्ट भी है वो है हमारे पास क्या? company accounts. Company के Accounts अब हम प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। company कौन कौन से अकाउंट प्रिपेयर करती है। उसके बाद हमारे पास अगर हम चेक देखें कि भाई अगर हम सोल प्रोप्राइटरशिप की तरह काम करते हैं तो सोल प्रोप्राइटरशिप में क्या एडवांटेजेस है, क्या फायदा हमें है। तो सबसे पहली एडवांटेज है नो कॉन्फ्लिक्ट। ओके, यहां पर किसी तरीके के कोई भी कॉन्फ्लिक्ट के कोई भी चांसेस नहीं है। क्यों चांसेस नहीं है? क्योंकि यहाँ पे सोल अथॉरिटी है, सोल प्रोप्राइटर है, एक ही प्रोप्राइटर है, एक ही ओनर है, सारी की सारी डिसीजन मेकिंग उसी की, किसी से कोई झगड़ा नहीं करना। Okay, no conflict. Quick decision making, quick decision making क्यों है? क्योंकि अकेला है और अकेला इंसान अकेले डिसीजन लेगा, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। ओके, जितने लोग होते हैं उतनी राय मशवरे आपको दिए जाते हैं, उतनी एडवाइसेस आती हैं। तो यहाँ पर क्या है? क्विक डिसीजन मेकिंग आपके पास। नेक्स्ट आपके पास सीक्रेसी, हर एक चीज की क्या है आपके पास सीक्रेसी है, हर एक चीज की क्या है आपके पास सीक्रेसी। ओके, आप अकेले हो तो आप अपना आइडिया किसी को नहीं बताओगे, ठीक है, आपके पास सीक्रेसी है। नेक्स्ट है work is directly related to profit. Directly work किससे होगा? सोल प्रोप्राइटरशिप में प्रॉफिट से। भाई हमारा वर्क किससे रिलेट करेगा? पूरा का पूरा प्रॉफिट से रिलेट करेगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम डिसएडवांटेजेस क्या हो सकती है सोल प्रोप्राइटर की डिसएडवांटेजेस। सबसे पहला less chances of growth and expansion. Okay, आपके पास क्या है? आपके पास मैन पावर नहीं है, आपके पास बहुत ज्यादा स्किल्स नहीं होंगे, बहुत ज्यादा अच्छे अच्छे लोगों के, तो क्या है आपके एक्सपेंशन के और ग्रोथ के चांसेस क्या होते हैं? बहुत कम होते हैं, क्योंकि अकेला आदमी कहां तक आगे तक कहां तक जा सकता है। नेक्स्ट है लैक ऑफ कैपिटल। अगर आप अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हो then you need to some more capital. आपको किसकी जरूरत है? ज्यादा कैपिटल की जरूरत है, आपको ज्यादा पैसे की जरूरत है, ठीक है। तो क्या है, जब अकेला इंसान है तो पैसा भी कम ही लगा पाएगा। नेक्स्ट है lack of managerial skills. Lack of managerial skills का मतलब क्या है कि आपके पास अच्छे अच्छे लोग जो होंगे उनके आइडियाज नहीं होंगे आपके पास। अगर आप बहुत सारे लोगों के साथ काम करते हो तो उनके पास हो सकता है स्किल्स ज्यादा हो, उनके पास अच्छे अच्छे एडवाइसेस हो आपके लिए।
नेक्स्ट है लैक ऑफ कंटिन्यूटी, कि सोल प्रोप्राइटर का मैं क्या है, लैक ऑफ कंटिन्यूटी। अगर सपोज करो अगर कोई सोल प्रोप्राइटर है, अगर उसको कुछ हो जाता है, कोई मिस हैपनिंग हो जाती है, तो उसका बिजनेस फिर कैरी नहीं हो सकता, मतलब लैक ऑफ कंटिन्यूटी है, ठीक है, क्लियर है। अब आता है भाई एडवांटेजेस भी देख ली, डिसएडवांटेजेस भी देख ली, अब सोल्यूशन क्या है, what is the solution, क्या सोल्यूशन है हमारे पास, ठीक है। Solution is to formation a company. क्या बना लें, company बना लें। कि सर ये तो दो लोग दिखाई दे रहे हैं, यस, यहां पर हम बात कर रहे हैं प्राइवेट company की। किसकी बात कर रहे हैं, प्राइवेट company की। अगर हम यहीं पर बात करेंगे पब्लिक company की तो हमें कितने लोग चाहिए, देखो तो हमें बताइए कितने लोग चाहिए, ठीक है, हमें चाहिए कितने लोग, 7 लोग। कितने लोग चाहिए हमें, 7 लोग। तो ये जो बात कर रहे हैं यहां पर हम, ये 7 लोग हैं, ये पब्लिक company है, ओके। और ये जो दो लोगों की तस्वीरें दिखाई दे रही हैं आपको गोलू मोलू की, ठीक है, तो ये कौन सी company है, ये प्राइवेट company है। This is the solution, ठीक है। अब देखते हैं company क्या होती है, company का मीनिंग देखते हैं। तो company क्या है, a company may be viewed as association of person. देखो एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, देखो 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 लोग हैं, तो इसका मतलब कम से कम 7 लोग हैं, तो ये कौन सी company है, यहां पर किस company की बात हो रही है, पब्लिक company की, तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन है। क्या करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं मनी और money's worth to a common stock and it use for common purpose, okay. क्या करते हैं, मनी कलेक्ट करते हैं, मनी इकट्ठा करते हैं जो भी लोग हैं, जो भी मेंबर्स हैं, और क्या करते हैं, एक कॉमन पर्पस होता है, एक कॉमन यूज होता है इस चीज का, ठीक है, ओके। कि सबसे पैसे लेकर कहां डाल दिए जाएंगे, एक जगह पर डाल दिए जाएंगे। अब उससे क्या करेगी, company काम करेगी, ठीक है, ओके। company क्या है, company एक आर्टिफिशियल पर्सन है, ठीक है। तो देखिएगा फीचर्स ऑफ company की अगर हम बात करें तो फीचर्स ऑफ company है स्टेपल, ठीक है, स्टेपलर से बना स्टेपल, ओके, स्टेपल। अब देखो स्टेपल STAPLE, इनको बोलते हैं नोमेनिक्स, STAPLE, इनको बोलते हैं क्या, नोमेनिक्स। अब देखो नोमेनिक्स क्या है, तो S से हो गया सेपरेट लीगल एंटिटी, क्या हो गया, separate legal entity, company having its own separate identity, ठीक है। अब देखो सपोज करो जैसे एक केस आपने देखा होगा, एक थी किंगफिशर एयरलाइंस, है ना, किंगफिशर एयरलाइंस, और उसका मालिक कौन था, विजय माल्या। कौन था मालिक, विजय माल्या। अब बताओ केस किसके ऊपर फाइल हुआ, जो company बंद कौन सी हुई, किंगफिशर। केस किसके ऊपर है, किंगफिशर के ऊपर, विजय माल्या के ऊपर केस नहीं हुआ। तो company की अपनी क्या है, एक सेपरेट लीगल आइडेंटिटी, अगर किसी को केस करना है तो company के नेम पे करेगा, और अगर company को किसी के अगेंस्ट में केस फाइल करना है तो company किसके नेम पे करेगी, अपने नेम पर करेगी, that is separate legal entity, ठीक है। उसके बाद है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स, ठीक है, कि shares is a transferable instrument, कि हम शेयर्स को क्या कर सकते हैं, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को क्या कर सकते हैं, इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं। नेक्स्ट है artificial person, company is artificial person in the eyes of law, company created by law और इवन डिस्ट्रॉय बाय लॉ। company को बनाया किसने, कंपनीज लॉ ने, कंपनीज एक्ट 2013 ने। उससे पहले किसने बनाया था, कंपनीज 1956 ने। उससे पहले किसने बनाया था, जो और company लॉ पुराना था उसमें बनी है कंपनीज, ठीक है। उसके बाद है परपीचुअल एग्जिस्टेंस, ओके, किसी की भी डेथ, किसी की भी इंसॉल्वेंसी company की कंटिन्यूटी पर अफेक्ट नहीं कर सकती। Company is a going concern process, whether new members may come और old members may go, but the company will remain in existence, okay. Next है limited liability. In case of company there is a limited liability up to the extent of share holding. अगर मैंने 10,000 रुपए के शेयर्स, अगर 10,000 रुपए company में इन्वेस्ट कर रखे तो मेरी लाइबिलिटी सिर्फ कितनी है, 10,000 रुपीज की है। But in case of partnership firm और in case of sole proprietorship firm there is a unlimited liability, okay.
नेक्स्ट है existence of common seal, existence of common seal कि यहां पर क्या होती है, कॉमन सील होती है। अभी अभी आपको पता है company being an artificial person in the eyes of law, तो company के अपने कोई साइन तो होती नहीं, तो company की क्या होती है, अपनी एक स्टैंप होती है। क्या होती है, अपनी एक स्टैंप होती है, ऑफिशियल स्टैंप, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, कॉमन सील के नाम से जानते हैं। तो on the behalf of the company जो भी डायरेक्टर्स होते हैं company के, वो क्या करते हैं, कॉमन सील अटैच कर देते हैं, ठीक है। इससे ये पता चल जाता है कि ये काम किसने किया है, company ने किया है। क्लियर है। उसके बाद आप देखो यहां पर बताया गया सेपरेट लीगल एंटिटी क्या होता है, ये मैंने आपको समझा दिया सेपरेट लीगल एंटिटी क्या है। ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स भी मैंने आपको बता दिया, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स है। आर्टिफिशियल पर्सन क्या है ये भी समझा दिया, परपेचुअल एग्जिस्टेंस ये भी मैंने आपको बता दिया, limited liability, existence of common seal, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब आप में से बहुत से बच्चे सोच रहे हैं सर आपके नोट्स तो ना बहुत ही अट्रैक्टिव है, बड़े अच्छे से लग रहे हैं हमें आपके नोट्स, सर ये नोट्स कैसे मिलेंगे? तो नोट्स आपको मिल जाएंगे बेटा। आप क्या करना, आप हमारा ऐप डाउनलोड करो, ठीक है, ऐप पर आपको ये नोट्स अवेलेबल होंगे। हाँ, लेकिन ये कॉपीराइट कंटेंट है बेटा, सिर्फ आप इसको रीड कर सकते हैं, ओके, पढ़ सकते हैं आप इससे, इसके अलावा आप कुछ और नहीं कर सकते, ठीक है। तो देखिए, तो सबसे पहली बात आती है शेयर्स की। किसकी बात आती है? शेयर्स। तो हम यहां पर जो पढ़ रहे हैं आज इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं company का। क्या पढ़ रहे हैं आज हम? इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, ठीक है। शेयर्स की बात करते हैं तो what is share? तो शेयर का मतलब होता है हिस्सेदारी। शेयर का मतलब क्या होता है? हिस्सेदारी। अब सपोज करो, अभी अभी आपको बताया था कि company में क्या है, कॉमन यूज के लिए क्या होगा, कॉमन यूज के लिए क्या हो रहा है, पैसा जमा हो रहा है। कॉमन यूज के लिए हो रहा है, पैसा जमा हो रहा है कि बहुत सारे लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, कॉमन यूज के लिए क्या कर रहे हैं, पैसा जमा कर रहे हैं, ठीक है। अब ये पैसा जमा कर रहे हैं बहुत सारे लोग, ओके, company के अंदर क्या कर रहे हैं, पैसा जमा करा रहे हैं, बहुत सारे लोग पैसा जमा करा रहे हैं, ठीक है। तो what is share? अगर हम शेयर की बात करें तो जो company की कैपिटल है, ठीक है, जो company की कैपिटल है उसका जो स्मॉलेस्ट डिनोमिनेशन होता है, जो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, शेयर्स बोलते हैं। तो what is share? Share is the smallest unit और स्मॉलेस्ट डिनोमिनेशन ऑफ कैपिटल, ठीक है। कैपिटल के सबसे छोटी इकाई को क्या बोलते हैं, शेयर्स, ठीक है। तो the capital of the company is divided into units of small denomination, the units are called shares. क्या बोलेंगे उसको, शेयर्स। और जो इनको हेल्ड करेगा, जिनके पास ये शेयर्स होंगे, उनको बोलते हैं share holders. These persons are known as share holder, इनको क्या बोला जाता है, share holders. And the amount contributed by them is called share capital. और जो अमाउंट क्या करते हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं, जो पैसा वो लगाते हैं, जो पैसा वो इन्वेस्ट करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, share capital. तो share capital क्या है, share capital शेयर होल्डर के द्वारा लगाया जाने वाला अमाउंट company में क्या कहलाता है, share capital कहलाता है। बताओ उतनी बात समझ में आ गई? I hope यहां तक आप सबको क्लियर होगा। चलो नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ शेयर्स, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है टाइप्स ऑफ शेयर्स। बहुत सारे बच्चों को सिर्फ यही पता होता है कि एक इक्विटी एक प्रेफरेंस है। शेयर्स तो कई सारे टाइप के होते हैं, लेकिन आपके लेवल पर सिर्फ ये दो ही है, और फिर प्रेफरेंस के कुछ अलग भी अलग पार्ट है, ठीक है, इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर्स। तो पहले मैं आपको डिफरेंस क्लियर कर दूं, इक्विटी और प्रेफरेंस पे क्या डिफरेंस है, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर्स के पास टू राइट्स होते हैं, Preference shares carrying two preferential rights. Preference shares के पास क्या होता है, दो प्रेफरेंशियल राइट्स। सबसे पहला क्या होता है, सबसे पहला क्या होता है, रीपेमेंट ऑफ डिविडेंड, ठीक है, ओके, पेमेंट ऑफ डिविडेंड क्या होता है, पेमेंट ऑफ डिविडेंड, ओके, क्या होगा सबसे पहले, payment of dividend before equity. Equity से पहले किसको दिया जाएगा, इक्विटी से पहले किसको दिया जाएगा डिविडेंड, प्रेफरेंस को। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा इसमें क्या है, repayment of capital, repayment of Repayment of capital at winding up, at winding up, ठीक है। वाइंडिंग अप के टाइम इनकी कैपिटल को क्या किया जाएगा, रीपे किया जाएगा, बिफोर इक्विटी, किसी और को देने से पहले इनको पेमेंट होगी। ओके, जिनके पास ये दो राइट्स हैं वो कौन से शेयर्स होते हैं, वो प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं। ओके, और रेस्ट ऑफ these two, इन दोनों को छोड़कर हमारे पास जो बाकी बचेंगे कौन से होंगे, इक्विटी शेयर्स। तो अगर मैं इनको अपनी लैंग्वेज में समझाना चाहूं तो हम समझ लेते हैं, preference share holder are the बाराती, preference share holder are the बाराती and equity share holder are the घराती, ये घराती हैं, ठीक है। अब जरा बताना, शादी घर वाले, ये यहां से हो रही है शादी, ठीक है, तो इसका मतलब डिसीजन मेकिंग किसकी, इक्विटी की। डिसीजन मेकिंग किसकी, इक्विटी की। इक्विटी की डिसीजन मेकिंग है। ओके, इसका मतलब इनके पास क्या है, एक वोटिंग राइट है। क्या है इनके पास, एक वोटिंग राइट है। क्या है इनके पास, एक वोटिंग राइट है, ठीक है। मतलब ओनरशिप किसकी है, इक्विटी की है। रियल ओनर कौन है, इक्विटी। ओके, बारातियों का मतलब क्या है, आएंगे, खाएंगे, पिएंगे, जाएंगे, लेके चले जाएंगे खाना। तो इसका मतलब सबसे पहला शेयर होल्डर का जो खाना होता है उसको हमने बोला डिविडेंड, कि सबसे पहले खाना इन्हीं को मिलेगा, खाना इन्हीं को खिलाया जाएगा, मतलब डिविडेंड इन्हीं को मिलेगा। और जब बारात रुखसत होगी, बारात रुखसत होने का मतलब है जब company का क्या होगा, वाइंडिंग अप, जब company क्या होगी, वाइंड अप, जब company का लिक्विडेशन होगा, जब company क्या होगी, खत्म होगी, तो सबसे पहले किसको रीपे किया जाएगा, प्रेफरेंस को। जब बारात रुखसत होती है तो उसके साथ खाना बांध के दिया जाता है। हाँ सर हमने देखा है, अब हमें अच्छे समझ में आ गया इक्विटी और प्रेफरेंस क्या होते हैं। अब आपको डिफरेंस क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास, देखो दे भी रखा है, equity shares do not enjoy any preferential right in the payment of dividend और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल, उनको कोई भी राइट नहीं दिया जाता है, ठीक है। अब देखो टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस शेयर की बात करते हैं तो प्रेफरेंस शेयर्स को हमने चार पार्ट्स में बांटा है। प्रेफरेंस शेयर्स की चार कैटेगरीज हैं और उनकी भी अपनी दो दो अलग अलग सब कैटेगरीज हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्यूमुलेटिव डिविडेंड के अकॉर्डिंग, तो डिविडेंड के अकॉर्डिंग क्यूमुलेटिव और नॉन क्यूमुलेटिव। दूसरा है हमारे पास कैपिटल के अकॉर्डिंग, तो रिडीमेबल और इररिडीमेबल, ठीक है, कन्वर्जन, कन्वर्टेबल और नॉन कन्वर्टेबल, पार्टिसिपेटिंग और नॉन पार्टिसिपेटिंग। ये क्या है, ये क्लासेस हैं, कैटेगरीज है किसकी, प्रेफरेंस शेयर्स की। अब देखो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स कौन से होते हैं, ठीक है, नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ है, मैं बता देता हूँ। क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स वो हैं जिनको राइट है अरियर्स ऑफ डिविडेंड का जो पहले मिलेगा। सपोज करो 2019 में किसी शेयर होल्डर का डिविडेंड बकाया रह गया था, मतलब अरियर्स था डिविडेंड का, क्या था, अरियर्स था डिविडेंड का। तो company 2020 का डिविडेंड देने से पहले सबसे पहले कौन सा रीपे करेगी, जो अरियर्स है। तो जिनको अरियर का राइट होता है, जिनको अरियर मिल सकता है, तो वो कौन से प्रेफरेंस शेयर होते हैं, क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स, जिनके पास किस चीज का राइट है, right to receive arrears of dividend, ठीक है, क्लियर है। और नॉन क्यूमुलेटिव का मतलब है कि जिनके पास ये राइट नहीं है, सिंपल सी बात है। फिर है रिडीमेबल और रिडीमेबल। रिडीमेबल का मतलब है कि जिनका रिडेम्पशन होगा एक ड्यूरिंग the specified period, कि company ने जब शेयर्स को इशूड किया होगा तो उसकी मैच्योरिटी दी होगी, ठीक है, कि हम इतने साल के बाद इन डिबेंचर्स को क्या करेंगे, रिडीम करेंगे, मतलब रीपेमेंट। तो जिनका रिडेम्पशन होता है उनको बोलते हैं रिडीमेबल, और जिनका रिडेम्पशन नहीं होता During the life of the company, उनको बोलते हैं इररिडीमेबल। और ये कब होता है? वाइंडिंग अप के टाइम, ठीक है। जब तक company चल रही है तब तक इनका पेमेंट नहीं है, लेकिन जब company खत्म होगी तब इनका क्या किया जाएगा? रिडीम इनको किया जाएगा। और now days अगर प्रेजेंट सिनेरियो की, करंट सिनेरियो की अगर हम बात करें तो company कौन से शेयर्स इशूड करती है? रिडीमेबल। इररिडीमेबल शेयर्स कभी भी company इशूड नहीं करती अब करंट सिनेरियो में। कन्वर्जन की अगर हम बात करें, कुछ ऐसे प्रेफरेंस शेयर हो सकते हैं जिनको हम इक्विटी में क्या कर सकते हैं? कन्वर्ट कर सकते हैं, और कुछ प्रेफरेंस शेयर्स ऐसे होते हैं जिनको इक्विटी में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता। सिंपल। नेक्स्ट है पार्टिसिपेशन इन सरप्लस, पार्टिसिपेटिंग और नॉन पार्टिसिपेटिंग, इसको जरा समझ लेना एक बार। पार्टिसिपेटिंग नॉन पार्टिसिपेटिंग क्या होता है? सपोज करो company ने प्रॉफिट कमाया, और क्लास 11th में आप लोग बिजनेस स्टडीज में पढ़ चुके हो, मान लो प्रॉफिट कमाया company ने कितना, 1 लाख रुपए का, तो company ने इस प्रॉफिट के 3 टुकड़े करे थे, अगर आपको याद आ रहा हो तो, ठीक है, क्लास 11th की बातें। सबसे पहले company ने क्या दिया था? एक कॉर्पोरेट टैक्स दिया था, किसको? गवर्नमेंट को एक कॉर्पोरेट टैक्स दिया था, ठीक है। फिर अपने शेयर होल्डर्स को क्या दिया था? डिविडेंड दिया था। क्या दिया था शेयर होल्डर्स को? डिविडेंड। अब चाहे वो इक्विटी का हो डिविडेंड या फिर किसका हो, प्रेफरेंस का हो, ठीक है। तो मान लेते हैं company ने 20,000 रुपए का कॉर्पोरेट टैक्स दे दिया, company ने 10,000 रुपए के डिविडेंड दे दिए, तो company के पास अभी भी रिटेन्ड अर्निंग्स कितनी, ओके, कितना बचा? 70,000। इस 70,000 को हम बोलते हैं company की रिटेन्ड अर्निंग्स। क्या बोलते हैं? रिटेन्ड, या फिर company का बोलते हैं रिजर्व्स एंड सरप्लस। क्या बोलते हैं? रिजर्व्स एंड सरप्लस, इस नाम से हम इसको जानते हैं। तो इसका मतलब डिविडेंड यहां तो मिल गया, प्रेफरेंस और इक्विटी को दोनों को मिल गया, लेकिन कुछ प्रेफरेंस शेयर ऐसे होते हैं जिनका इस रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर भी क्या होता है? शेयर। अगर रिटेन्ड अर्निंग के अंदर शेयर है तो वो कौन से हो गए? पार्टिसिपेटिंग, क्योंकि रिटेन्ड अर्निंग का दूसरा नाम है रिजर्व्स एंड सरप्लस। तो ये जो सरप्लस बच रहा है, अगर किसी प्रेफरेंस शेयर होल्डर का इन 70,000 के अंदर कोई भी अगर शेयर है तो उनको बोलते हैं पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स। ऑलरेडी आपको ऑर्डिनरी डिविडेंड तो मिल ही रहा है, नॉर्मल डिविडेंड तो मिल ही रहा है, लेकिन कुछ ऐसे शेयर्स होते हैं प्रेफरेंस में पार्टिसिपेटिंग जिनको सरप्लस में भी कुछ शेयर दिया जाता है। तो 70,000 में जिनका शेयर होगा वो कौन से होंगे? पार्टिसिपेटिंग होंगे, ओके। और जिसमें इनका शेयर नहीं होगा वो कौन से होंगे? Non participating. Clear है यहां तक? यहां तक I hope आपको अच्छे से बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे चलते हैं। तो यहां पर ये सारी चीजें बता रखी है। क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स क्या होते हैं मैंने आपको समझा दिया, नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स कौन से होते हैं ये भी बता दिया, रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स कौन से होते हैं, ओके, इररिडीमेबल कौन से होते हैं ये भी बता दिया, कन्वर्टेबल कौन से होंगे, नॉन कन्वर्टेबल कौन से होंगे, ठीक है, पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स कौन से होंगे। अब देखो यहां पे क्या लिखा हुआ है, have a right to participate in the further surplus. Further surplus का मतलब जो डिविडेंड मिल रहा है वो तो मिलेगा ही, उसके अलावा of a company share which after dividend at a certain rate has been paid on equity which do not enjoy any such right, तो वो नॉन पार्टिसिपेटिंग हो गई। क्लियर हो गया, ठीक है। अब बात आती है difference between equity and preference. क्या डिफरेंस है? अभी मैंने आपको बताया था डिफरेंस, अब इनको हमने क्या करना है, डिफरेंशिएट, क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन में पूछ लेता है, ठीक है। तो इक्विटी और प्रेफरेंस पे क्या डिविडेंड, सबसे पहले फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड। तो याद रखना फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड सिर्फ और सिर्फ प्रेफरेंस के साथ होता है और प्रेफरेंस के साथ जुड़ा हुआ होता है। 6% प्रेफरेंस शेयर, 9% प्रेफरेंस शेयर। अगर अभी तक गौर नहीं करा तो अब गौर करना अपनी बुक में, इस तरीके से कहीं पर भी प्रेफरेंस शेयर है तो उसके साथ कुछ परसेंटेज होगी और that percentage किसको किसको बताती है, जो आपका रेट ऑफ डिविडेंड है, ठीक है। अगर यही रेट डिबेंचर्स के साथ जुड़ता है तो वो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, ठीक, क्लियर है, ओके। चलो नेक्स्ट, हमारे पास है फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड, तो क्या है, इक्विटी के पास do not carry any assurance as dividend payment, इनकी कोई एश्योरेंस नहीं होती, इनको मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता, लेकिन हाँ ये इशूड ही इस वजह से किए जाते हैं कि उनको क्या मिलेगा, डिविडेंड। क्या मिलेगा, issued with a conditional assurance regarding a prescribed rate of dividend, पहले से ही डिसाइड होता है कितना मिलेगा। रीपेमेंट, ठीक है, इक्विटी का रीपेमेंट नहीं होता, इक्विटी का क्या होता है, बायबैक होता है। इक्विटी का क्या होगा, बायबैक होगा, ठीक है, इक्विटी का क्या होगा, बायबैक, सारे लोगों को करने के बाद, ओके, तब पेमेंट हो सकता है। ओके, प्रेफरेंस का क्या होता है, priority over equity, repayment of capital in the event of liquidation, ये बता दिया था आपको। रिडीमेबल, ओके, कभी भी इक्विटी शेयर रिडीम नहीं होते, उनका क्या होता है, बायबैक होता है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर्स क्या होते हैं, पे ऑफ होते हैं, ठीक है। वोटिंग राइट्स, ओके, अभी अभी बता दिया था किसके पास वोटिंग राइट है, घरातियों के पास, ठीक है, तो वोटिंग राइट किसके पास है, इक्विटी के पास, प्रेफरेंस के पास कोई भी वोटिंग राइट नहीं होता है। क्लियर है इतना, यहां तक सबको क्लियर है? ओके, <clears throat> ठीक है, यहां तक सबको क्लियर है। तो आज मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी बताई स्टूडेंट, ठीक है। तो आज इसके बाद है हमारे पास टाइप्स ऑफ share capital. अभी तक मैंने जो बताया I hope आपको बहुत अच्छे से क्लियर समझ में आ गया हो। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ share capital की। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि जब हम balance sheet प्रिपेयर करेंगे तो उसमें बच्चों को समझ में नहीं आता कि अमाउंट कहां से आ गया, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो सबसे पहली हमारे पास जो कैपिटल होती है वो होती है authorised capital, और authorised capital का दूसरा नाम होता है रजिस्टर्ड कैपिटल। क्या होता है, दूसरा नाम होता है रजिस्टर्ड कैपिटल। इसका एक और नाम होता है that is nominal capital. क्या होता है, नॉमिनल कैपिटल, ठीक है। तो ऑथोराइज्ड कैपिटल company की वो कैपिटल है, it is the maximum capital जो company क्या कर सकती है, रेस कर सकती है, किससे, पब्लिक से रेस कर सकती है, वो मैक्सिमम है। और ये कहां गिवन होता है, ये company के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में। तो company के दो चार्टर थे, क्लास 11th में भी पढ़ा होगा, memorandum of association and articles of association, ठीक है। ओके, authorised capital को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया, एक तो है हमारा, ओके, एक तो है हमारा इश्यूड और दूसरा कौन सा, unissued. Authorised capital is divided into two parts, that is issued capital and unissued capital, ठीक है। Issued capital is further divided into two parts, issued के फर्दर दो पार्ट हो गए, एक सब्सक्राइब्ड कैपिटल और एक अनसब्सक्राइब्ड कैपिटल। अब देखिएगा इश्यूड का मतलब क्या है कि वो शेयर्स जो हमने पब्लिक को इश्यूड करे हैं फॉर सब्सक्रिप्शन पर्पस, ठीक है। अनइश्यूड का मतलब है जो company ने अपने पास रखे अभी तक इश्यूड नहीं किए, ठीक है, लाइक उसको हम बोल सकते हैं रिजर्व कैपिटल। नेक्स्ट है सब्सक्राइब्ड कैपिटल। अब देखो सब्सक्राइब्ड कैपिटल के जितने शेयर्स इश्यूड किए गए थे company ने, उसमें से कितने शेयर के लिए क्या कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया पब्लिक ने। और अनसब्सक्राइब का मतलब है कि कितने पब्लिक ने शेयर नहीं लिए company से। उसके बाद सब्सक्राइब के दो पार्ट है, कॉल्ड अप कैपिटल और uncalled capital, called up capital और अनकॉल्ड कैपिटल, ठीक है। ये क्या होते हैं एक एक करके भी समझ लेते हैं। कॉल्ड अप के भी दो पार्ट है, पेड अप और अनपेड, पेड अप और अनपेड। अनपेड का मतलब calls in arrears, ठीक है, अनपेड, इसको अनपेड भी बोल सकते हैं, ओके। और अनकॉल्ड का क्या है, अनकॉल्ड का क्या है, रिजर्व कैपिटल। अनकॉल्ड का क्या है, रिजर्व कैपिटल। क्या पार्ट है इसका, अनकॉल्ड का रिजर्व कैपिटल, ठीक है, क्लियर हो गया, ओके।
Authorised capital, देखो authorised capital क्या होती है? This is the maximum amount of capital, this is the maximum amount of capital a company is authorised to raise from the public. कि मैक्सिमम कितना पब्लिक से पैसा रेज किया जा सकता है, वो कैपिटल कौन सी होती है? ऑथोराइज्ड। और ये कहां पर गिवन है? company के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर। कहां पर? company के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर गिवन है। क्लियर? ठीक है। उसके बाद है इशूड कैपिटल। तो इशूड कैपिटल किसका पार्ट हो गया? ऑथोराइज का। तो लिख रखा है issued capital indicates that a part of, किसका पार्ट है? Part of authorised capital offered to public for subscription. किसको ऑफर किया जाता है? पब्लिक को। किस पर्पस के लिए? सब्सक्रिप्शन पर्पस के लिए, ठीक है। उसके बाद सब्सक्राइब्ड कैपिटल। तो सब्सक्राइब्ड कैपिटल किसका पार्ट है? जितना उनको इशूड किया गया होगा। तो this is the part of issued capital actually purchase और सब्सक्राइब्ड बाय the public, कि उसमें से पब्लिक ने कितना ले लिया है। सपोज करो company ने 10,000 शेयर्स इशूड करे, ठीक है, लेकिन पब्लिक ने सिर्फ कितने सब्सक्राइब किए? 8,000, और 2,000 को क्या किया? अनसब्सक्राइब, 2,000 को लिया ही नहीं, तो 8,000 सब्सक्राइब में आ गए, ठीक है, जितना लिया है उन्होंने। उसके बाद नेक्स्ट कॉल्ड अप कैपिटल, ठीक है। कॉल्ड अप कैपिटल का मतलब है कितना पैसा कॉल किया गया है। Called up capital indicates the portion of subscribed capital. किसका पार्ट है? किसका पार्ट है? Portion of subscribed capital called up by the company for payment, ठीक है, जो company ने कॉल किया पेमेंट पर्पस के लिए। नेक्स्ट है paid up capital. Paid up capital called up capital का पार्ट है कि कितना शेयर होल्डर्स ने क्या कर दिया, पेमेंट कर दिया है। तो देखिएगा क्या है, this is the amount of called up capital, this is the amount of called up capital actually paid by the public. Paid up capital becomes the liability of the company towards its shareholder. और ये company की क्या हो जाती है? लायबिलिटी हो जाती है, जितना पेड कर दिया है उन्होंने। रिजर्व कैपिटल, तो देखो रिजर्व कैपिटल अनकॉल्ड कैपिटल का पार्ट होता है। Reserve capital is a part of uncalled capital, जो अब तक company ने कॉल्ड नहीं की, but it can be called up by the company. ये अमाउंट company ने क्या कर लिया, सेट असाइड करके रख लिया है, बट company इसको कॉल जरूर करेगी, लेकिन कब? At the time of winding up. तो उसका यूज ही कब होता है? वाइंडिंग अप के टाइम। तो क्या कह रहा है, only in the event of liquidation of the company. जब company का लिक्विडेशन होगा, जब company का क्या होगा, वाइंडिंग अप होगा, ठीक है, क्या होगी company, जब वाइंड अप होगी तब इस पैसे को क्या कर सकती है, कॉल्ड कर सकती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, रिजर्व कैपिटल, ठीक है। अब देखो यहां पर हमारे पास एक प्रॉब्लम है, इसको समझना जरा अच्छे से। कह रहा है a company has been incorporated with an authorised capital of rupees 20 lakhs. एक company है उसकी authorised capital है, एक company है उसकी क्या है, authorised capital है कितनी, 20 लाख रुपए, ओके। और कह रहा है question divided into 2 lakh shares, okay, 2 lakh shares से डिवाइड कर दिया, और एक शेयर कितने का आ गया, 10 रुपए का। तो बिल्कुल सही बात है कि 2 लाख शेयर, एक शेयर 10 रुपए का है, तो 2 लाख शेयर कितने का हो गया, 20 लाख रुपए के, ठीक है। ये कौन सी कैपिटल है, authorised capital. कौन सी कैपिटल है, ऑथोराइज्ड। क्वेश्चन कह रहा है it offered 1,90,000 shares to the public. क्या करा company ने, company ने क्या करा, ऑफर करा, मतलब इश्यूड करे। क्या करे company ने, इश्यूड करे कितने, 1,90,000। क्या करे company ने, 1,90,000 इश्यूड करे। तो आपको पता है ऑथोराइज के दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है इश्यूड और एक होता है अनइश्यूड। क्या होता है, एक अनइश्यूड। तो कितने इश्यूड नहीं करे, 10,000 इश्यूड नहीं करे company ने, 10,000 इश्यूड नहीं करे। तो इसका मतलब 1,90,000 इश्यूड कर दिए और एक शेयर कितने का, 10 रुपए का, तो 19 लाख के शेयर्स company ने क्या करे हैं, इश्यूड किए हैं, ओके। अनइश्यूड कितने हैं, 10,000, तो 10,000 इंटू 10 कितना हो जाएगा, 10,000 इंटू 10 कितना हो जाएगा, 1 लाख। क्या हो जाएगा, 1 लाख, ठीक है, ओके। तो देखो अनइश्यूड, ओके, अनइश्यूड का मतलब देखो एक चीज याद रखना, स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया था कि अनइश्यूड को कैपिटल रिजर्व बोलते हैं, उसको समझ लीजिएगा वो नहीं होता, ओके, अनकॉल्ड को बोलते हैं क्या, रिजर्व कैपिटल, ठीक है, क्लियर है। तो मैंने यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया, हो सकता है वहां पे आपको कंफ्यूजन हो गया, बोले सर ने कुछ गलत बता दिया, ओके, जल्दी जल्दी मैंने आपको बता दिया था, क्लियर है। अब देखो यहाँ पे कह रहा है ऑथोराइज कैपिटल, कह रहा है all the amounts were received except call money of ₹2। देखो क्या कह रहे हैं, the directors called up 6 per share. Directors ने कितने कॉल किए, 6 रुपए कॉल किए। All the amounts were received except the call money, किसको छोड़कर, कॉल मनी को छोड़कर। 2 रुपए की कॉल मनी नहीं आई, कितने शेयर्स पे, 1000 शेयर्स पे। Calculate the amount of different categories of share capital, अलग अलग कैटेगरीज। तो सबसे पहली कैटेगरी कौन सी है हमारी, ऑथोराइज्ड। तो अभी हम ऑथोराइज निकाल रहे हैं, ठीक है, पहले हम ऑथोराइज फिर निकालेंगे हम इशूड, इस तरीके से सारी कैपिटल निकालेंगे, ठीक है। तो अभी ऑथोराइज निकालें, तो ऑथोराइज को हमने कैलकुलेट कर दिया कि इशूड कैपिटल कितनी है, 19 लाख रुपए, और अनइशूड कितनी है, 1 लाख रुपीज। I hope इतना क्लियर हो गया, ये पहली कैटेगरी थी, ठीक है। इसी क्वेश्चन को बेस लिया है, कह रहा है company incorporated with an authorised capital of ₹20 lakh, 2 lakh shares हैं और 10 रुपए का एक है, 1,90,000 ऑफर करे, 1,80,000 पब्लिक ने ले लिए। अब कह रहे हैं the directors called up 6 per share, ठीक है, वही क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, लेकिन अब यहां पर हम दूसरी कैटेगरी निकाल रहे हैं। सबसे पहले हमारी कौन सी थी, ऑथोराइज्ड, ओके। अब ऑथोराइज के बाद कौन सी आती है, इशूड। अब इशूड कैपिटल निकालेंगे। यहाँ पर इशूड के कितने पार्ट होते हैं वो देख लेते हैं। इशूड के दो पार्ट हैं, एक तो होता है सब्सक्राइब्ड, एक होता है अनसब्सक्राइब्ड, एक सब्सक्राइब्ड और एक अनसब्सक्राइब्ड। तो इशूड कितने करे थे, 1,90,000 क्या करे थे, इशूड करे थे, लेकिन पब्लिक ने उसमें से कितने लिए, सिर्फ 1,80,000 शेयर्स। कितने लिए, 1,80,000 शेयर्स। कितने पे लिए, एक 10 रुपए पे, तो कितने के ले लिए, 18 लाख रुपए के। और कितने नहीं लिए, 10,000 नहीं लिए, कितने रुपए के हिसाब से, 10 रुपए के हिसाब से, तो कितने हो गए, 1 लाख रुपए हो गए। तो ये हमारा दूसरा पार्ट हो गया। पहला था ऑथोराइज्ड, ये कौन सा है हमारा, ये कौन सा है हमारा, इश्यूड, ओके। ऐसे ही अलग अलग करना चाहे तो हम सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सिर्फ ये बताने का आपको तरीका था कि सबसे पहले हमारी कैपिटल कौन सी, ऑथोराइज। ऑथोराइज के दो पार्ट, ऑथोराइज के दो पार्ट कौन कौन से थे हमारे पास, इश्यूड और एक अनइश्यूड, ठीक है। अब फिर आ जाता है इश्यूड कैपिटल। इश्यूड कैपिटल के दो पार्ट हैं, एक सब्सक्राइब्ड और एक अनसब्सक्राइब्ड, ठीक है। फिर अब सब्सक्राइब के भी अलग अलग हैं, सब्सक्राइब के भी क्या है, अलग अलग है, कॉल्ड अप और फिर अनकॉल्ड, ठीक है। कॉल्ड अप के भी दो पार्ट हैं, पेड अप और अनपेड, ओके। और जो अनकॉल्ड है वो company कब मंगवाएगी, at the time of winding up, जिसको हम क्या बोलते हैं, रिजर्व कैपिटल, ओके। तो इस वीडियो में स्टूडेंट मैंने आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट देने की कोशिश करी है। क्या क्या समझाया आपको, company का मीनिंग समझाया, company के फीचर्स बताए, टाइप्स ऑफ शेयर्स बताए, okay, classes of preference shares बताए, और मैंने आपको बताया टाइप्स ऑफ share capital के, share capital के कितने टाइप्स होते हैं, ओके। वैसे तो उसमें कॉन्सेप्ट बहुत है, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। I hope student आपको बहुत अच्छे से समझ में आया हो एक एक चीज। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर कॉमेंट करके हमें बताइएगा, ओके। अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर हम आपको नोट्स प्रोवाइड करा देंगे। सो स्टूडेंट अब आपको क्या काम करना है, अपने प्रॉपर नोट्स भी बनाइए आप लोग, ठीक है, क्योंकि देखो बोर्ड के एग्जाम आपके कम टाइम रह गया, बहुत कम टाइम है आप लोग के पास, ओके। और इस स्थिति में आपके जो यूट्यूबर्स टीचर्स हैं जो यूट्यूब पे आपको पढ़ा रहे हैं, आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं स्टूडेंट्स। सो अब आपको भी उनको कुछ देना है क्रेडिट, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अपने अच्छे से पढ़ाई करिए। अगर कोई भी डाउट है फर्दर कमेंट सेक्शन में पूछिए, ओके। और नीचे मेरा आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा, अगर आप चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। So student, okay, thank you very much.